<clears throat> नमस्कार दोस्तों, अष्टम पॉइंट चैनल में एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है। तो बिना किसी औपचारिकता के फिर हम दूसरा पार्ट लेके आए हैं, भारत में खनिज संसाधन पार्ट-2। तो ये पहला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में किस प्रकार के उर्वरक की खपत सबसे अधिक होती है? तो आपका आंसर होगा नाइट्रोजनी उर्वरक। दूसरा क्वेश्चन है, भारत किस उर्वरक के लिए आयात पर निर्भर है? तो आज भी भारत पोटास उर्वरक के लिए दूसरे देशों के आयात पर निर्भर है। तीसरा क्वेश्चन है, भारत में किस स्थान पर टेलीफोन उद्योग सर्वाधिक मौजूद है? तो ये बेंगलुरु और रूपनारायणपुर। ये आप याद रखेंगे कि भारत में किस स्थान पर टेलीफोन उद्योग सर्वाधिक मौजूद है, तो ये बेंगलुरु है और ये रूपनारायणपुर है। दूसरा चौथा क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य से दो तिहाई रेशम प्राप्त होता है? तो आपका कर्नाटक है, दक्षिण भारत का एक राज्य है जहाँ से दो तिहाई रेशम प्राप्त होता है भारत को। पांचवा नंबर है कि भारत के किस नगर में चर्म उद्योग सबसे अधिक चर्चित है? तो ये कानपुर उत्तर प्रदेश में है। हालांकि योगी जी के आने के बाद थोड़ा बहुत ही प्रभावित हुआ है, क्योंकि गंगा जी में जो पानी जाता था ये चर्म उद्योग वाला, तो उसको रोक लगा दी गई है और वह फिल्टर करके ही पानी वहाँ पे डाला जा रहा है। छठा क्वेश्चन है कि भारत में वायुयान निर्माण का प्रथम कारखाना कब स्थापित किया? तो ये 1940 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देश का पहला निजी क्षेत्र में कारखाना कहाँ स्थापित किया गया? तो ये जमशेदपुर, झारखंड के जमशेदपुर नामक स्थान पे देश का पहला निजी क्षेत्र का कारखाना स्थापित किया गया था। आठवां नंबर क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में कोयले के विशालतम भंडार सुरक्षित हैं? तो ये झारखंड है। नौ नंबर है कि भारत के किस उद्योग में पूंजी निवेश सबसे अधिक हुआ है? किस उद्योग में, यानी कि आपका लौह इस्पात उद्योग पे सबसे अधिक पूंजी का निवेश किया गया है। दसवां नंबर क्वेश्चन है कि सबसे अधिक इस्पात कारखाने किस रेल मार्ग पर अवस्थित हैं? तो मुंबई हावड़ा या वाया रायपुर का जो ये रेल मार्ग है उस पर सबसे अधिक इस्पात के कारखाने, चूँकि ये कन्वेंस की सुविधा यहाँ से मिल जाती है, संसाधन इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए इस मार्ग पे इस्पात के कारखाने ज़्यादा उपस्थित हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि भारत विभाजन के कारण कौन सा उद्योग सबसे अधिक प्रभावित हुआ था? तो जूट एवं रुई उद्योग। विभाजन हुआ था तो जिसमें उसमें मैक्सिमम जो कपास के उत्पादन के क्षेत्र थे वो पाकिस्तान में चले गए थे और जितने भी कारखाने थे वो भारत में ही रह गए थे, तो इससे जूट एवं रुई उद्योग काफ़ी प्रभावित हुआ था। बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि हौजरी उद्योग सर्वाधिक किस राज्य में है? तो ये पंजाब में है। लुधियाना का कपड़ा आप लोग जानते ही हैं कि ये पंजाब में ही लुधियाना है। तो होजरी उद्योग सर्वाधिक किस राज्य में है? तो पंजाब में है। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि रेशमी उद्योग सबसे अधिक किस राज्य में है? तो ये कर्नाटक में है। कर्नाटक भी सबसे अधिक रेशम देता है, दो तिहाई रेशम मैंने जबकि पहले मैंने जिक्र भी कर दिया है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, कटनी किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो ये सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि सीमेंट उत्पादन में भारत का दुनिया में कौन सा स्थान है? तो ये द्वितीय स्थान है। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि सार्वजनिक क्षेत्र में कौन सा उर्वरक कारखाना है? तो सिंदरी नामक जो कारखाना है झारखंड में अवस्थित है, वो सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम है।
सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि भारत में किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी कहा जाता है? तो ये बेंगलुरु को कहा जाता है, ठीक है। अट्ठारह नंबर देखते हैं कि भारत में किस उद्योग में सबसे अधिक महिला कार्य करती हैं? तो ये चाय उद्योग है। आपने देखा भी होगा टीवी वगैरह में कि पीछे एक टोकरी लगा के महिलाएं चाय की पत्तियां चुनती हैं। तो आपको ये कॉमन सेंस है कि भारत में किस उद्योग में सबसे अधिक महिला कार्य करती हैं, तो ये चाय उद्योग है। बीस उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि नेपा नगर किस उद्योग के लिए चर्चित है? तो ये आपका कागज, अखबारी कागज के लिए सर्वाधिक चर्चित है। नेपा नगर यानी कि ये मध्य प्रदेश में अवस्थित है। बीस नंबर क्वेश्चन है कि सर्वाधिक जूट मिल किसने स्थापित की थी? तो इनका नाम है जॉर्ज ऑकलैंड, ये गवर्नर थे और अंग्रेज, तो इनके काल में सर्वाधिक जूट की मिलें स्थापित की गई थी। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का निर्माण कहाँ किया जाता है? तो वाराणसी के चितरंजन नामक स्थान पर किया जाता है। सॉरी, इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, मैं इसको दूसरे वीडियो में बता दूंगा। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि सर्वाधिक चीनी मिल कहाँ स्थापित की गई है? तो बिहार के महरौरा नामक स्थान पर है। ये चितरंजन मेरे ख्याल से पश्चिम बंगाल में स्थित है, एक बार देख के कंफर्म कर दूंगा। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि प्रथम तेल परिसंस्करण परिष्करण संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये डिगबोई, असम के डिगबोई नामक स्थान पर है। डिगबोई में ही सर्वप्रथम तेल का कुआं भी खोया खोदा गया था। चौदह नंबर चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि पिंपरी किस उद्योग के लिए संबंधित है? तो पेंसिलिन उद्योग, मेडिसिन के लिए चर्चित है पिंपरी। पिंपरी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि कौन से राज्य में रेल के डिब्बों का बड़ी मात्रा में उत्पादन होता है? तो ये पंजाब और तमिलनाडु में होता है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग कहाँ स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश के बरेली नामक जिले में दिया सलाई उद्योग ज़्यादा अवस्थित है। सत्ताईस नंबर है कि भारत में सूती उद्योग कपड़ा किस नगर में सर्वाधिक है? जो कपड़ा का सूती उद्योग कारखाना है सबसे अधिक कहाँ है? अहमदाबाद में है। भारत में पेराई मिल व ताल ताले का उत्पादन सर्वाधिक कहाँ किया जाता है? अलीगढ़ में। ताला नगरी भी कहा जाता है अलीगढ़ को। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, चुर्क किस उद्योग के लिए चर्चित है? तो ये सीमेंट उद्योग के लिए है, याद रखना है, चुर्क सीमेंट उद्योग के लिए चर्चित है। तीस नंबर क्वेश्चन है, सीसा उद्योग और कांच उद्योग भारत के किस नगर में सबसे अधिक है? तो भारत के फिरोजाबाद में का, ये सुहाग की नगरी भी कही जाती है फिरोजाबाद को। तो सीसा चूड़ियाँ यहाँ पे बहुत ज़्यादा बनाई जाती हैं। तो सीसा उद्योग और कांच उद्योग के लिए भारत का जो फिरोजाबाद जिला है, जनपद है उत्तर प्रदेश का, ये सर्वाधिक चर्चित है। इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत में मैसूर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये रेशम उद्योग के लिए, याद रखना है कि रेशम उद्योग के लिए मैसूर सर्वाधिक चर्चित है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि तार व केबल भारत में सबसे अधिक कहाँ बनाए जाते हैं? तो रूपनारायणपुर पश्चिम बंगाल में। पहला ही क्वेश्चन मैंने जिक्र किया था, रूपनारायणपुर है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत में पीतल के सबसे अधिक बर्तन कहाँ बनाए जाते हैं? तो मुरादाबाद, मुरादाबाद पीतल नगरी भी कही जाती है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि सिनेमा उद्योग भारत के किस नगर में स्थित है? तो मुंबई। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोग तो याद ही होगा।
पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि खज, ये खनि, खजिन गलत लिख दिया गया है, खनिज पदार्थों की दृष्टि से कौन सा स्थान सर्वोत्तम है? तो भारत का जो छोटा नागपुर का स्थान है, झारखंड, छत्तीसगढ़ और थोड़ा सा बिहार का ये एरिया है छोटा नागपुर का पठार, ये खनिज उत्पादन के लिए बहुत ज़्यादा चर्चित क्षेत्र है और बहुत ज़्यादा रिचफुल एरिया भी है। छत्तीस नंबर है कि किस स्थान को भारतीय खनिज का भंडार कहा जाता है? छोटा नागपुर को ही कहा जाता है। सैंतीस नंबर है कि भारत में सर्वोत्तम लौह अयस्क कहाँ से प्राप्त होता है? तो ये बैलाडीला, छत्तीसगढ़ में ही है बैलाडीला नामक स्थान, जहाँ से सर्वाधिक लौह लौह और सर्वोत्तम क्वालिटी का लौह अयस्क प्राप्त किया जाता है। अड़तीस नंबर है कि कुद्रेमुख लौह खनिज परियोजना भारत के किस राज्य में है? तो ये कर्नाटक में है, याद रखना आपको। उनतालीस नंबर क्वेश्चन है कि कर्नाटक राज्य में बाबा बुदन की पहाड़ियाँ किस खनिज के लिए प्रसिद्ध हैं? तो ये लौह अयस्क के लिए। कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ, आप देख सकते हैं कि एग्जामिनेशन में कि बाबा बुदन की पहाड़ियाँ किस खनिज के लिए सर्वाधिक चर्चित हैं? तो ये लौह अयस्क के लिए चर्चित हैं। चालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में पाया जाने वाला लौह अयस्क किस प्रकार का है? तो हेमेटाइट प्रकार का है। ऑप्शन दे देगा हेमेटाइट, मैग्नेटाइट और भी दो एक क्वालिटी दे देगा। तो आपको याद रखना है कि भारत में पाया जाने वाला जो लोहा है वो सबसे अधिक हेमेटाइट प्रकार का लोहा है। ग्यारह नंबर है कि जावर और रामपुरा आगुचा खान किस खनिज से संबंधित हैं? तो जस्सा और सीसा के लिए चर्चित हैं जावर की खदानें और रामपुरा की अगुचा खान। बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि पलामू एवं लोहरदगा किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो ये बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध है। पलामू और जो लोहरदगा जिला है वो बॉक्साइट के लिए सर्वाधिक चर्चित है। तिरालीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत का पचपन प्रतिशत अभ्रक कौन सा राज्य देता है? तो ये आंध्र प्रदेश होता है। हालांकि उड़ीसा में भी सर उत्पादन इसका होता है, लेकिन आंध्र प्रदेश जो होता है पूरे भारत के उत्पादन का पचपन प्रतिशत उत्पादन करता है अकेले। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि कोडरमा किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो ये अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि अभ्रक उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो ये प्रथम उत्पादन है, प्रथम स्थान है अभ्रक उत्पादन में। छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि गुजरात में स्थित मोतीपुरा खान से किस प्रकार का पत्थर निकाला जाता है? ये सफेद संगमरमर का पत्थर निकाला जाता है। क्वेश्चन पूछ देगा कि मोतीपुरा खान, गुजरात का मोतीपुरा खान किस के लिए प्रसिद्ध है, किसके लिए चर्चित है? तो ये सफ़ेद संगमरमर के लिए चर्चित है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है झरिया किस खनिज के लिए उत्पादन के लिए इस पर चर्चित है? तो ये कोयला के लिए है। अड़तालीस नंबर है कि भारत में मिलने वाला अधिकांश कोयला किस भूभाग से प्राप्त होता है? तो ये गोंडवाना गोंडवाना लैंड से प्राप्त होता है। उनचास नंबर है कि भारत में सर्वप्रथम कोयले का उत्पादन कब और कहाँ किया गया? तो ये रानीगंज में किया गया। पचास नंबर क्वेश्चन है न्यूवेली खनन किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो ये लिग्नाइट के लिए प्रसिद्ध है। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि भारत में सबसे अधिक कोयला किस राज्य में पाया जाता है? तो ये झारखंड है। बावन नंबर क्वेश्चन है कि भारत में खनिज तेल भंडार किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो ये अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। तिरपन नंबर क्वेश्चन है कि भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल का उत्पादन कहाँ हुआ था? तो डिगबोई, मैंने पहले ही वीडियो में चर्चा कर दी है। चौवन नंबर क्वेश्चन है को एएनजीसी की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ छप्पन में की गई थी। पचपन नंबर क्वेश्चन है कि काईकालूर खनिज तेल किस नदी घाटी के क्षेत्र में पाया जाता है? तो ये कृष्णा गोदावरी साउथ दक्षिण दक्षिण भारत का ये भाग है जहाँ पे काइलूर खनिज तेल के संसाधन या ये एरिया पाया गया है, कृष्णा गोदावरी में, दक्षिण भारत में है। छप्पन नंबर क्वेश्चन है कि मंगला नामक तेल कुआं किस राज्य में है? तो ये राजस्थान में अवस्थित है। रिलायंस के दिशा निर्देशन में इसकी, इस पर काम किया जा रहा है। सत्तावन नंबर है कि भारत का सबसे अधिक महत्वपूर्ण यूरेनियम यूरेनियम खान कहाँ है? तो ये जादूगोड़ा में है। तो ये रहे आपके सत्तावन नंबर, सत्तावन क्वेश्चन। और वीडियो पॉज करके आप लोग देख सकते हैं। हालांकि मैं वीडियो जल्दी बना रहा हूँ, इसलिए कि मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को मैटर ज़्यादा से ज़्यादा कम समय में मिले। तो आप लोग हेडफोन लगा के भी इसको पढ़ सकते हैं। चार पांच बार अगर कान में जाएगी आवाज़ तो आपको ये एकदम से याद हो जाएगी। तो ये रहा आपका वीडियो। तो प्लीज़ जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत।